Hello everybody, welcome to ashishsinghlectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा न्यू चैप्टर जिसका नाम है The Rattrap. ठीक है, तो चैप्टर है उसका नाम क्या है? The Rattrap. अब आप बोलोगे रैट ट्रैप से यहाँ पे क्या मतलब है, तो पहले इसके ऑथर का नाम जान लो, फिर हम इस पे बात करते हैं। तो ऑथर कौन है? Selma Lagerlof. ठीक है, ऑथर्स जो हैं पोएट्स हैं, इंपॉर्टेंट है, हर बार बोलती हूँ, और रीज़न पता है कि क्यों इंपॉर्टेंट है, है ना। अब जहाँ पे हम बात करें कि भाई यहाँ रैट ट्रैप से क्या मतलब है, तो भाई एक क्या होता है यहाँ पर एक रैट ट्रैप सेलर होता है, है ना। अब देखो क्या होगा, यहाँ पे एक ही बंदे के काफ़ी सारे अलग-अलग नाम तुम्हें देखने को मिलेंगे, तो वो जब चैप्टर में हम पढ़ेंगे मैं तुम्हें बताती जाऊंगी, है ना। तो रैट ट्रैप सेलर मतलब जो चूहे, अ, पकड़ने का जो जाल होता है ना, वो बेचने वाला एक इंसान था, है ना, जो मतलब क्या करता था, दूसरे और भी काम करता था, मतलब छोटी मोटी चोरियां भी करता था, रेड ट्रैप्स भी बेचता था और भीख भी मांगता था अपना पेट भरने के लिए। एक दिन उसको एक ख्याल आता है कि भाई ये जो दुनिया है ना, ये दुनिया भी किसी रैट ट्रैप से कम नहीं है और हम इंसान भी किसी किन्हीं चूहों से कम नहीं है। हम भी ऐसे ही बस किसी लालच में, जैसे कि भाई चूहे को रोटी या मीट का टुकड़ा या चीज़ वगैरह देकर लालच से बुलाया जाता है और फिर वो उसके अंदर क्या होता है, कैद हो जाता है और फिर वो बच नहीं पाता। वैसे ही क्या हो रहा है, हम भी छोटी-मोटी चीज़ों के लालच में आते हैं और फिर ऐसे ही फंस जाते हैं। तो ये दुनिया भी किसी रैट ट्रैप से कम नहीं है। ठीक है, तो ये छोटा सा जो था इसका इंट्रोडक्शन था। अब जब हम ये पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो तुम्हें समझ आएगा कि यहाँ पे मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। तो without further ado let's get started. Once upon a time there was a man who went around selling small rat traps of wire. ठीक है, एक समय की बात है कि एक इंसान था, एक आदमी था जो क्या बेचता था, चूहे के जो ये चूहे पकड़ने के जो जाल होते हैं, पिंजरे होते हैं, वो बेचता था, जो किसके बने हुए होते थे, वायर के बने हुए होते थे। He made them himself at odd moments from the material he got by begging in the stores or at the big farms. अब ये जो रेड ट्रैप है ना, ये कोई वो हमेशा नहीं बेचता था, ये कभी-कभी ही बेचता था। जब उसे क्या होता था, सामान मिल जाता था किसी फार्म पे या किसी स्टोर में, जब वो भीख मांगने जाता था उस वक्त अगर उसे ऐसा कुछ मटेरियल मिल जाता था तो वो रेड ट्रैप्स बनाकर बेचता था। But even so, the business what was not specially profitable, so he had to resort to both begging and petty thievery to keep body and soul together. ठीक है, अभी जो रेड ट्रैप वाला बिजनेस था वो काफ़ी प्रॉफिटेबल नहीं था, मतलब उससे जो है वो खा पी नहीं पाता था, पैसे इतने नहीं मिलते थे उसे। तो उसने क्या किया, एक सॉल्यूशन निकाला, और सॉल्यूशन क्या था कि वो बेगिंग भी करता था, मतलब भीख भी मांगता था, है ना। बेगिंग का मतलब क्या हुआ, भीख मांगना।
ठीक है, बैगिंग का मतलब क्या हुआ? भीख मांगना। एंड पैटी थीवरी, पैटी मतलब छोटी मोटी, है ना, पैटी का मतलब हुआ छोटी मोटी, और थीवरी, थीवरी क्या होती है? चोरी। तो वो इस तरीके से अपना पेट जो है भरता था। Clear? Even so his clothes were in rags, his cheeks were sunken and hunger gleamed in his eyes. है ना, और ये सब करने के बाद भी उसके जो कपड़े थे वो कैसे थे? रैग वाले, ऐसे बोरी टाइप के, मतलब ऐसे फटे पुराने कपड़े थे, और उसके जो गाल थे वो संकन मतलब बिल्कुल सिकड़े हुए थे, और उसकी आँखों में साफ तुम भूख देख सकते थे। No one can imagine how sad and monotonous life can appear to such a vagabond who plods along the road left to his own meditations. ठीक है, अब यहाँ पे क्या बात हुई, देखो पहले वर्ड्स देखो। मोनोटोनस होता है एक ही लय में, है ना, एक ही लय में। वेगाबॉन्ड क्या हुआ? वेगाबॉन्ड होता है आवारा। अब देखो यहाँ एक चीज बताती हूँ मैं तुम्हें पहले, फिर हम इस पे बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो तुमने देखा कितने सारे नाम हैं, तो तुम्हें कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन किसी भी नाम से आ सकता है ना, रैट ट्रैप सेलर के नाम से आ सकता है, बैगर के नाम से आ सकता है, थीफ के नाम से आ सकता है, और वेगाबॉन्ड के नाम से आ सकता है। और जब हम लास्ट में इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना, तो एक स्पेशल नेम जो है इस रैट ट्रैप सेलर को दिया जाता है, उस नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये सब एक ही आदमी की बात है यहाँ पर, चाहे रैट ट्रैप सेलर आ जाए, चाहे बैगर आ जाए, चाहे वेगाबॉन्ड आ जाए, है ना, या फिर एक नाम है कैप्टन वॉन स्टेल करके एक नाम मिलेगा इस एंड में, ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। ये सब एक ही इंसान के बारे में बात हो रही है जिसकी ये स्टोरी है, जो मेन कैरेक्टर है इस स्टोरी का। क्लियर हो गया? अब लास्ट वाली बात में क्या बोला गया कि कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता, सोच भी नहीं सकता कि कितनी सैड और मोनोटोनस, मतलब एक ही लय में चल रही है लाइफ, हो सकती है ऐसे आवारा की, जो क्या करता है बस रोड पे ऐसे ही घूमता है और बस ऐसे ही आवारागर्दी करता है। But one day this man had fallen into a line of thought which really seemed to him entertaining. लेकिन एक दिन क्या होता है, इसको एक अलग ही थॉट आता है, इसके दिमाग में एक अलग ही, अ, क्या बोल सकते हैं हमें ना, आइडिया आता है जो इसे काफ़ी एंटरटेनिंग लगता है, मतलब इसको काफ़ी वो सोचकर मजे आते थे। He had naturally been thinking of his rat traps when suddenly he was struck by the idea that the whole world about him World, uh, the whole world with its lands and seas, its cities and villages were nothing but a big rat trap. ठीक है, अब वो अपने रैट ट्रैप्स को देख रहा होता है और रैट ट्रैप्स को देखते देखते उसके दिमाग में ख्याल आता है कि भाई ये जो दुनिया है, पूरी की पूरी दुनिया, उसकी ज़मीन जो है, उसमें जितने भी समुद्र हैं, जितने भी शहर हैं, जितने भी गांव हैं, और ये सब कुछ नहीं बल्कि क्या है, एक रैट ट्रैप है, एक चूहे पकड़ने का जाल ही है। It had never existed for any other purpose than to set baits for people, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी क्या होता है, लोगों के लिए लालच की बहुत सारी चीज़ें होती हैं और उनमें लोग फंस जाते हैं। इस बस यही लिए जो है अर्थ या ये जो वर्ल्ड है वो एग्जिस्ट करता है। It offered riches and joys, shelter and food, heat and clothing. ठीक है, हमें देखो क्या क्या मिलता है इस दुनिया में, रिचेस पैसा है ना, संपत्ति, जॉयज खुशी, शेल्टर घर है ना जहाँ भी रह रहे हो आप, फूड खाना, हीट गर्मी और क्लोथिंग कपड़े। Exactly as the rattrap offered cheese and pork, and as soon as anyone let himself be tempted to touch the bait, it closed in on him and then everything came to an, an end. वैसे ही क्या होता है, जैसे चूहे को चीज़ या पॉर्क या मीट का पीस दिया जाता है उसको, है ना, जाल बिछाने के लिए और उसे पकड़ने के लिए, वैसे ही ये सारी चीज़ें भी तुम्हारा मतलब एक क्या हो रही है, तुम्हारे लिए जाल है और तुम उसमें फंस भी जाते हो। और जो इसमें फंस गया एक बार, उसके लिए दुनिया ख़त्म है फिर। क्योंकि क्या होता है कि आप जब किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा आपकी डिज़ायर हो जाती है, बहुत ज़्यादा लालच करने लगते हो आप किसी चीज़ को लेकर, तो आप में सही और गलत की समझ जो है वो गुम हो जाती है। जैसे कि हमारा ये रैट ट्रैप सेलर था, है ना, अभी तुम स्टोरी देखोगे आगे, और अगर हम यहाँ भी देखें तो ये चोरी करता था छोटी मोटी, लेकिन आगे जब तुम देखोगे ना तो इसको भी गुड और बैड में फ़र्क नहीं पता चलता है और इसको भी ऐसा लगता है कि ये खुद भी एक रैट ट्रैप में फंस चुका है। बट कुछ ऐसा इंसिडेंट होता है जिसकी वजह से इसमें समझ आ जाती है और ये निकल जाता है उस चीज़ से। वो हम जब चैप्टर पढ़ते जाएंगे ना तब तुम्हें समझ आता जाएगा। यहाँ तक समझ आ गया? The world had, of course, never been very kind to him, so it gave him unwanted joy to think ill of it in this way. अब ये जो दुनिया है उसने कभी भी जो है वो कभी भी अच्छे से नहीं थी। तुमने देखा होगा कि जो लोग मतलब भीख मांगते हैं या ऐसे ही होते हैं तो उनके साथ लोग अच्छा व्यवहार नहीं करते, तो वैसे ही इसके साथ था। तो इसको मतलब काफ़ी मज़ा आ रहा था ऐसे सोचने में कि हाँ लोगों के साथ तो ऐसा ही होता है और ये दुनिया ऐसी ही है। तो ये काफ़ी उसके लिए एक थॉट जो था बहुत एंटरटेनिंग था। It became a cherished pastime of his during many dreary plodding to think of people he knew who had let themselves be caught in the dangerous snare And of others who were still circling around the bait. मतलब यहाँ पे जो नहीं कि इसका मतलब एक बहुत ज़्यादा अच्छा टाइम पास बन गया था ये, है ना। और मतलब ये जिन लोगों को जानता था, जो इसमें फंस चुके हैं या जो लोग इसके आसपास घूम रहे हैं, इसको काफ़ी मतलब मज़ा आता था ये चीज़ें देखने में कि अच्छा इसके साथ ऐसा हुआ, बहुत बढ़िया हुआ इस तरीके से। One dark evening as he was trudging along the road, he caught sight of a little grey cottage by the roadside and he knocked on the door to ask shelter for night. अब वो जो है ऐसे ही भटक रहा था, भटकते भटकते उसको जो है शाम के टाइम, मतलब डार्क इवनिंग मतलब जो शाम अब रात में ढलने वाली है ऐसा टाइम, उस वक्त इसको क्या होता है, ग्रे कलर का कॉटेज दिखता है, घर दिखता है ग्रे कलर का, और वहाँ जाके क्या करता है, उनसे पूछने जाता है कि भाई मैं क्या आज की रात यहाँ बिता सकता हूँ, ठीक है। Nor was he refused. Instead of the sour faces which ordinarily met him, the owner, who was an old man without wife or child, was happy to get someone to talk to in his loneliness. उसको मना नहीं किया गया, मतलब उसको बोल दिया गया कि हाँ आप रह सकते हो, ठीक है। अब क्या हुआ था, वो एक्सपेक्ट ऐसा कर रहा था क्योंकि उसके साथ ऐसा ही होता था मोस्टली, जैसा मैंने आपको बताया कि ऐसे लोगों के साथ लोग अच्छा व्यवहार नहीं करते और ट्रस्ट भी नहीं करते, और कौन अपने घर में रहने देगा, है ना। तो यहाँ पे जब वो गया इस कॉटेज में, जब उसने बोला कि भाई मैं आज रात यहाँ रुक सकता हूँ, तो उसको मना नहीं किया गया। अब वो क्या हुआ, आश्चर्यचकित हो गया, है ना। उसको मतलब जो सार फेसेस यहाँ पे बोला गया कि लोग मुंह बिगाड़ते ना, जाओ जाओ, और ये ऐसे मुंह बनाते हैं, उसको सार फेस बोला गया है यहाँ पर। उसकी जगह उसको जो है एक इंसान, एक सामने एक ओल्ड मैन था, बूढ़ा आदमी था, उसने ग्रीट किया, जिस जो क्या था खुद भी अकेला था, उसकी कोई वाइफ कोई बेटा नहीं था, तो उसको भी एक कंपनी चाहिए थी अपनी लोनलीनेस में, लोनलीनेस अकेलेपन में, तो उसने उसे मना नहीं किया और अंदर ले लिया। Immediately he put the porridge pot on the fire and gave him supper. ठीक है, अब उसने क्या किया, हाथों हाथ ही पॉरिज पॉट रखा, पॉरिज पॉट जिसमें खाना बन रहा है ना, दलिया टाइप ऐसा, और जो वेगाबॉन्ड था या रेट ट्रैप सेलर था या बैगर था, उसको क्या दिया, सपर दिया। सपर हम किसे बोलते हैं, सपर बोला जाता है डिनर को, ठीक है, रात के खाने को सपर बोला जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना। और सपर ना याद आए तो आप डिनर भी लिख के आ सकते हो, ठीक है, गलत नहीं माना जाएगा। Then he carved off such a big slice from his tobacco roll that it was enough both for the stranger's pipe and his own. फिर उसने क्या किया, टबैको रोल, टबैको रोल मतलब जो बीड़ी पीते हैं ना जिससे, वो उसका एक हिस्सा काटा उसने, जो उसके लिए और जो स्ट्रेंजर है, जो अनजान आदमी है, जो मतलब यहाँ पे स्ट्रेंजर भी कौन है अपना, रेट ट्रैप सेलर के लिए बोला गया है, ठीक है, दोनों के लिए इनफ था। Finally, he got out an old pack of cards and played jollies with his guest until bedtime. फिर उसने कार्ड्स खेले दोनों ने मिलके until bedtime, मतलब जब तक दोनों सो नहीं जाने वाले थे, सोने जाने के लिए।
The old man was just as generous with his confidences as with his porridge and tobacco. ठीक है, ओल्ड मैन जो था वो वैसा ही जेनरस था। जेनरस मतलब हो गया एक तरीके से बड़े दिल वाला, है ना, बड़े दिल वाला। विद हिज कॉन्फिडेंसेस, यहाँ पे कॉन्फिडेंस का मतलब है ना, क्या बोलते हैं, ट्रस्ट है, विश्वास है, है ना, विश्वास है यहाँ पर कॉन्फिडेंस का मतलब। ठीक है। The guest was informed at once that in his days of prosperity his host had been a crofter at Ramsjö Iron Works and had worked on the land. ठीक है, अब जो स्ट्रेंजर था, जो गेस्ट था, मेहमान था, उसे क्या बताया गया कि जो तुम्हारा होस्ट है, होस्ट कौन इंसान होता है, जो मतलब जिसके यहाँ आप आए हो, है ना, जो मतलब, अ, अगर सपोज करो एक पार्टी हो रही है तो जिसने पार्टी दी है ना वो होस्ट कहलाएगा। तो यहाँ पे होस्ट कौन है, जो ओल्ड मैन था जिसने उसे शरण दिया स्ट्रेंजर को। ठीक है, तो जो वो बताता है कि भाई जो तुम्हारा होस्ट है, मतलब जो मैं हूँ, वो पहले रामजो आयरन वर्क में काम करता था एक क्राफ्टर का। Now that he was no longer able to do day labor, it was his cow which supported him. ठीक है, अब क्योंकि वो ओल्ड हो गया है तो अब वो नहीं कर पाता, इतनी मेहनत का काम नहीं होता, तो उसकी जो गाय है वही उसे सपोर्ट करती है, मतलब उसकी गाय से अब वो पैसे कमाता है। Yes, that Bossy was extraordinary. She could give milk of the creamery every day, for the creamery every day, and last month he had received all of 30 kroner in payment. Kronor देखो वहाँ की करेंसी है, है ना। अब वो बोलता है कि भाई जो मेरी गाय है ना, गाय को यहाँ बॉसी बोला गया, वो काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, वो रोज़ जो है मिल्क दे सकती है, और लास्ट मंथ का मेरा पेमेंट कितना आया था, 30 क्रोनोर का मेरा पेमेंट आया था। The stranger must have seemed incredulous, for the old man got up and went to the window, took down a leather pouch which hung on a nail in the very window frame and picked out three wrinkled 10 kronor bills. Sorry. तो यहाँ पे क्या बोला गया कि भाई जो स्ट्रेंजर है अब वो मतलब देख ही रहा था, इतने में क्या हुआ, ओल्ड मैन उठ के जाता है विंडो की तरफ और एक लेदर का पाउच होता है वो उठा के लाता है जो एक कील पर टंगा होता है उसी विंडो की। नेल क्या होती है, कील, ठीक है। और उसमें से क्या निकालता है, तीन रिंकल्ड 10 क्रोनोर बिल्स, मतलब ते-, 10 क्रोनोर के तीन नोट होते हैं। रिंकल्ड, रिंकल्ड मतलब ऐसे होते हैं ना तुड़े मुड़े से, वो वाले।
These he held up before the eyes of his guest, nodding knowingly and then stuffed them back into the pouch. वो उसे दिखाता है और वापस जो है पाउच में पैसे रख देता है। The next day both men got up in good season. The crofter was in a hurry. देखो यहाँ पे क्या लिखा है, मैन, एम ई एन, है ना, ये चीज़ सबको पता है ना, लेकिन मैं दोबारा बता देती हूँ। अगर एक इंसान होता है तो हम मैन बोलते हैं, है ना, लेकिन अगर एक से ज़्यादा हैं, दो तीन चार है, तो आप मेंस नहीं लिखोगे, एम ए एन मेंस गलत होता है, तब आप क्या लिखते हो, एम ई एन मैन, ठीक है। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा आदमी है तो क्या लिखा हुआ है, मैन, ठीक है, मेंस नहीं लिखेंगे, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों जो है उठ जाते हैं सुबह। The crofter was in a hurry to milk his cow and the other man probably thought he should not stay in bed when the head of the house had gotten up. ठीक है, अब जो क्रॉफ्टर था, जो ओल्ड मैन था, वो जाता है, अब उसको जो है अपनी काउ का दूध निकालना होता है, और जो दूसरा मैन है, मतलब हमारा जो रेट ट्रैप सेलर है, वो ये सोचता है कि भाई अब जब हेड नहीं है घर में और उठ गया है तो मुझे भी इतनी देर बिस्तर में पड़ा रहना नहीं चाहिए। They left the cottage at the same time, दोनों ही घर से सेम समय पर निकल जाते हैं। The crofter lock the door and put the key in his pocket. अब जो क्रॉफ्टर है वो अपना घर बंद कर देता है, दरवाज़ा लॉक कर देता है और चाबी जो है अपने पॉकेट में रख लेता है। The man with the rattrap said goodbye and thank you and thereupon each went his own way. ठीक है, अब वो जो है गुड बाय बोलता है, थैंक यू बोलता है, और दोनों जो है अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। But half an hour later the rattrap peddler stood again with again be door. ठीक है, अब क्या होता है, बिफोर द डोर, है ना। अब क्या होता है, आधे घंटे के बाद जो रेट ट्रैप पैडलर है, जो रेट ट्रैप सेलर है, है ना, वो क्या होता है, वापस जो है कहाँ आ जाता है, उसी कॉटेज के डोर पर आकर खड़ा हो जाता है। He did not try to get in however, वो अंदर जाने की कोशिश नहीं करता, बट वो क्या करता है, he only went up to the window, smashed a pane stuck in his hand and got hold of the pouch with the 30 kronor. फिर वो क्या करता है, वहाँ विंडो की तरफ जाता है, एक खिड़की तोड़ता है और फिर क्या करता है, अपना हाथ अंदर डालता है और जो पाउच होता है जिसमें 30 क्रोनोर थे, वो पाउच वो अपने हाथ में ले लेता है। He took the money and thrust it into his pocket. उसमें से वो क्या करता है, पाउच में से जो पैसे होते हैं वो निकाल लेता है, पॉकेट में डाल लेता है। Then he hung the leather pouch very carefully back in its place and went away. और वापस से वो जो लेदर पाउच है वो वैसा का वैसा जहाँ पे रखा था वहाँ रख देता है और पैसे जो होते हैं वो अपनी जेब में रख लेता है। As he walked along with the money in his pocket, he felt quite pleased with his smartness. अब उसको लगता है कि उसने भाई काफ़ी चालाकी से, काफ़ी चतुराई से क्या किया, पैसे निकाल लिए, तो वो काफ़ी खुश होकर जा रहा होता है। He realized, of course, that at first he dared not continue on the public highway but must turn off the road into the woods. अब है ना, उसको लगता है कि हाँ भाई उसको जो है पब्लिक हाईवे से नहीं जाना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि भाई चोरी की खबर फैल जाए और चेकिंग वगैरह हो जाए तो दिक्कत हो जाएगी। तो वो क्या करता है, इनटू द वुड्स मतलब जंगल के रास्ते से जाने लगता है। During the first hours this caused him no difficulty. अब कुछ घंटों तक तो उसको कोई परेशानी नहीं हुई, वो चलता रहा।
Later in the day it became worse, for it was a big and confusing forest which he had gotten into. लेकिन उसके बाद क्या हुआ, दिन के बाद क्या हुआ, कंडीशन जो है वो वर्स होती गई, ख़राब होती गई, क्योंकि जो फॉरेस्ट है काफ़ी बड़ा था और काफ़ी कंफ्यूजिंग था। He tried to be sure to walk in a definite direction, but the path twisted back and forth so strangely. अब क्या हुआ कि उसने कोशिश करी भाई जाने की, ढंग से जाए एक डायरेक्शन में, लेकिन वो जो रास्ते थे वो ऐसे ट्विस्टेड हो रहे थे, ऐसे घूम फिर के एक ही जगह वो वापस आए जा रहा था। He walked and walked without coming to the end of the wood, and finally he realized that he had only seen walk, been walking around in the same part of the forest. अब वो चलता जा रहा है, चलता जा रहा है कि भाई हाँ बस पहुँच जाऊंगा कैसे भी, लेकिन उसको थोड़ी देर बाद रियलाइज होता है कि वो एक ही फॉरेस्ट के पार्ट में घूमे जा रहा है। All at once he realized his thoughts, recalled his thoughts about the world and the Rattrap. Now his own turn had come. अब उसको जो है वापस उसकी जो Rattrap वाली थॉट थी कि भाई दुनिया जो है वो Rattrap है और यहाँ पे जो है बेट्स बिछाई जाती हैं जिसमें हम इंसान फंस जाते हैं, और उसने अब रियलाइज कर लिया था कि भाई अब उसकी बारी है क्योंकि वो जाल में फंस चुका है। He had let himself be fooled by a bat and had been caught. अब उसने वो खुद ही जो है बेवकूफ़ बन गया एक जाल में और अब फंस चुका है उसमें। The whole forest with its trunks and branches, its thickets and fallen logs closed in upon him like an impenetrable prison from which he could never escape. है ना। अब क्या हुआ कि भाई वो जो फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट में जितने भी ट्रंक्स और ब्रांचेस थी, मतलब जो पेड़ की शाखाएं और जो ट्रंक ये वाला हिस्सा होता है ना, पेड़ का ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये क्या कहलाता है ट्रंक, और ये जो ब्रांचेस होती हैं वो क्या कहलाती हैं शाखाएं, है ना। और जो भी उसके लॉक्स हैं, मतलब जो लकड़ी के टुकड़े हैं गिरे हुए, वो सारे के सारे क्या हैं, अब उसके ऊपर कैसा उन्होंने बना लिया कि इम्पेनिट्रेबल प्रिजन बन चुके हैं, इम्पेनिट्रेबल जिसमें से आप आर पार ना जा सको, है ना, पेनिट्रेट ना कर सको। It was late in December, December late का टाइम था, मतलब एंड का टाइम था। Darkness was already descending over the forest, अब जो है अंधेरा छाने लग गया था जंगल के ऊपर। This increased the danger and increased also his gloom and despair. ठीक है, अब इस चीज़ ने जो है, अब भाई रात हो गई, अब कुछ भी हो सकता था जंगल में, कुछ भी जंगली जानवर भी हो सकते थे, तो डेंजर भी बढ़ गया था और उसका जो है साथ में ग्लूम एंड डिस्पेयर भी बढ़ गया था, है ना, परेशानी भी बढ़ गई थी, उदासी बढ़ गई थी। Finally he saw no way out and he sank down on the ground, tried to de- tired to death, thinking that his last moment had come. अब क्या हुआ, वो ज़मीन पर लेट गया और बस अब ऐसा हो रहा था, इतना थक गया था वो चल चल के कि मर ही जाएगा, और उसने सोच लिया था कि बस अब मेरा जो है अंतिम समय आ गया है। But just as he laid his head on the ground, he heard a sound, a hard regular thumping. ठीक है, अब जैसे ही लेकिन वो ज़मीन पर गिरा या लेटा तो उसको जो एक साउंड आया जो कैसा था, एक हार्ड रेगुलर थम्पिंग थी, मतलब बहुत जोर जोर से कोई ना जैसे हथौड़े से मारता तो कैसी आवाज़ आती है थम्पिंग वाली, वो आवाज़ उसे सुनाई दे रही थी। रेगुलर मतलब continue. There was no doubt as to what that was. He raised himself. Those are the hammer strokes from stocks strokes from an iron mill, he thought. है ना, आप क्या बोलते हैं कि भाई वहाँ अब कोई शंका नहीं बची थी। अब वो स-, उठा और उसने देखा, उसने नोट किया कि हाँ भाई ये तो है ना क्या बोलते हैं, अ, उसकी आवाज़ आ रही है, अ, हथौड़े की पड़ने की आवाज़ आ रही है किसी आयरन मिल में। There must be people nearby, और वहाँ पे जो है लोग भी होंगे आसपास। He summoned all his strength, got up and staggered in the direction of the sound. अब उसने अपनी सारी की सारी जो भी स्ट्रेंथ थी उसके अंदर है ना, उसको क्या किया, समन किया, मतलब बटोरा, बटोरना या इकट्ठा करना कहते हैं ना हम। Got up and staggered in the direction of the sound, और जो है वो धीरे धीरे से लड़खड़ाते हुए उस डायरेक्शन में चल गया जहाँ से उसे आवाज आ रही थी। The Ramsjo Iron Works, which are now closed down, were not so long ago a large plant with smelter, rolling mill and forge. अब जो रामजो आयरन वर्क्स थी जो अब बंद हो चुकी है, अब वो क्या है, उसमें एक छोटा, एक लार्ज प्लांट है, एक स्मेल्टर लगा हुआ है, रोलिंग मिल है और एक फॉर्ज लगा हुआ है। In the summer time, long lines of heavily loaded barges and scows, scows slid down the canal, which led to a large inland lake, lake and in the winter time the roads near the mill were black from all the coal dust which sifted down from the big charcoal crates. अब गर्मियों के टाइम में तो क्या था कि भाई लाइंस लगी रहती थी हैवी लोडेड बार्जेस की, है ना, जो भी मतलब आयरन होती थी उसकी, और कैनाल थी वहाँ पर, ठीक है। अब क्या होता था, लेकिन जब ग-, सर्दियों का टाइम होता था तो सब रोड्स वगैरह जो है पूरे ब्लैक हो जाते थे, क्योंकि मतलब चारकोल वगैरह जो निकलता था उसकी जो डस्ट है वो सारी आती जाती रहती थी, जिसकी वजह से सा-, हर जगह ऐसा लगता था कि पूरा ब्लैक हो गया। During one of the long dark evenings just before Christmas, the master smith and his helper sat in the dark forge near the furnace waiting for the pig iron which had been put in the fire to be ready to put on the anvil. ठीक है, अब क्या होता था कि भाई यही जो मतलब डॉ-, ला-, लॉन्ग डार्क इवनिंग वाली जो मतलब ये जो शाम है क्रिसमस की, जो अभी जो चल रहा है टाइम जिसमें रेट ट्रैप सेलर ने खुद को फंसा हुआ पाया है, जो मास्टर स्मिथ होता है उसके जो हेल्पर्स होते हैं वो क्या करते हैं, फर्नेस में क्या करते हैं, फर्नेस भट्टी है ना, फर्नेस क्या होती है, भट्टी, ठीक है, फर्नेस क्या होती है, भट्टी। उसमें क्या करते हैं, आयरन का पीस, लोहे का पीस डालते हैं और उसको वेट करते हैं कि वो मेल्ट हो, है ना।
और put on the anvil. Anvil वो होता है ना जिस पे रख के मतलब फिर उसे ठोका जाता है, जो भी शेप चाहिए होती है उसके लिए, है ना। Every now and then one of them got up to stir the glowing mass with a long iron bar, returning in a few moments dripping with perspiration, though as was the custom he wore nothing but a long shirt and a pair of wooden shoes. अब थोड़ी थोड़ी देर में क्या होता था, कोई ना कोई उठता था वहां पे और ग्लोइंग मास, क्योंकि देखा है कभी भी तुमने जब लोहा पिघलता है तो कैसा बिल्कुल लाल हो जाता है, तो उसको जाकर हिलाता था, थोड़ी देर में वापस आता था और क्या होता, क्योंकि हीट है तो पर्सपिरेशन होगा, पसीना तो आएगा ही ना। Though as was the custom, और मतलब जैसे एक तरीके से समझो कस्टम था कि बस क्या पहनना है आपको, एक शर्ट पहननी है और वुडन शूज पहनने हैं, लकड़ी के शूज पहनने हैं। All the time there were many sounds to be heard in the forge, the big bellows groaned and the burning coal cracked. The fire boy shoveled charcoal into the mouth of the furnace with a great deal of clatter. ठीक है, अब यहाँ पे जो अलग-अलग काफ़ी सारी आवाज़ें आती थी, है ना, चारकोल के जो चारकोल जो जल रहा है उसकी आवाज़ें आएंगी, उसकी जो आती है ना, देखा है कभी लोहा जलता, अ, अ, क्या बोलते हैं, कोयला जलता है तो कैसी ऐसी क्रैकल क्रैकल सी आवाज़ आती है। फायर बॉय जो है वो फर्नेस के मुंह में जब, अ, चारकोल और ये सारी चीज़ें डाल रहा है तो उसकी आवाज़ आ रही है। Outside roared the waterfall and a sharp north wind whipped the rain against the brick tiled roof. और बाहर जो है वाटरफॉल की आवाज़ आ रही है और हवाएं चल रही हैं, तो उसकी वजह से भी जो है काफ़ी रेन वाली आवाज़ें आ रही हैं। ठीक है, तो आज जो है हम यहीं तक पढ़ेंगे, ताकि देखो क्या है, इसकी जो लैंग्वेज है थोड़ी सी टफ है, इस चैप्टर की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी सी टफ है, तो हम छोटा-छोटा ही पढ़ेंगे ताकि मैं तुम्हें थोड़ा स्लो पढ़ाऊँ और जो भी दिक्कत है, जो भी मीनिंग्स हैं, जो भी टफ वर्ड्स हैं उन्हें भी समझाती जाऊँ और साथ में तुम्हें जो है लाइन बाइज स्टोरी भी बताती चलूँ। ठीक है, तो इसलिए आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, इसके आगे का हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। तो आज की क्लास यहाँ ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.